प्रेक पीजाने से पहले उस्थ आपके एक सवाल हमें आया था और उनने कहा था कि किसी एक को ऐसी फिगर बना देना जिससे बच्चे धरें यूजली फादर होते हैं और इनके घर में थोड़ा सा सिस्टम उल्टा है मदर है लेकि इनके बच्चे काफी डिसिप्लेन है यह अप्रोच हम पूछते हैं माम यह क्या अप्रोच है यह प्रोच सही रहती है जी इनका यह सवाल था कि किसको सॉफ्ट बनना चाहिए तो उसमें यह कहूंगी कि बनना च फिर्स बोउन चायल हमेशा रोबदार होता है वो चोटे बहन भाईयों को भी हैंडल कर रहा होता है अम्मी उसको कई दफा छोड़ के जाती है इनको देख लेना में आ जाओंगी तो उसको आटोमेटिकली डिसिप्लिनेरियन बनना पड़ता है सबसे चोटा बच्चा चाह है तो उन में से कोई एक सॉफ्ट होता है एक नहीं होता है वो वही चीज बच्चों पर भी आजाती है अगर एक आप ऐसे लड़के से शादी करने जा रही है जिसकी हिस्ट्री यह है या वो बताता है कि देखो मेरे अम्मी अभू मुझे बच्पन में बहुत मारा करते थे बहुत मारते थे तो अब आप पहले उसका इलाज करा ले जो उसके जो प्रॉब्लम्स क्रेट हो चुकी है नजर नहीं आरा आपको वो नजर तब आएगा जब बच्चा सामने आएगा ठीक है क्योंकि आपके सामने एक लड़की है उसको एक ऐसा हिदन सा वो हो गया आपको क्योंकि उसका reflexion बन गया कि मैंने बच्चे को मार ऑज एक पार जगा ही वो सोचता के मैं आपने बच्चों को कभी भी हमारूंगा क्यों कि रहुतह आयो वो और कुछ नहीं सोच रहा हुता है क्योंकि देखें मारने से बच्चा खुड डिवैल्यू हो रहा हुता है पेरेंट डिवैल्यू हो रहा हुता है और पेरेंट को ये पता ही नहीं चल रहा हुता और मारने की भी किसमे हैं अगर हम मारने को देखें, सिर्फ कहे दें मारना, तो एक मारना होता है कि आपने बच्चे को बड़ा ऐसा हिट किया कि उस पे निशान आ गया, एक मारना ये होता है कि निशान कोई नहीं आया, और आपने बच्चे को एक जटका सा दिया, या यूं समझें कि उसको एक जगा के लिए उसको जरा जोर से उसका बाजू पकड़ लिया या हलके से उसको चपत लगा दी ठीक है अब हम पूरा कुरान पाक अगर एक्स्प्लोर कर ले हमें पहले सिपारे से आखरी सिपारे तक कहीं नहीं नजर आता कि बच्चे कुमार हो कहीं समझ ही नहीं आता मुझे तो न लेनी होती है तो हम सबसे पहले पुरानी ऑथेंटिक बुक्स को देखते हैं और यह तो यूनिवर्सल है हर दोर के लिए तो हमने यह देखा कि उसमें तो यह नहीं है अचा उसमें नहीं है तो भई फिर कहां से आ गया आपका जो प्रोग्राम का मुझे पता चला तो मैंने ए मैं अकसद उनको जजमेंट देना नहीं था इंफोमेशन लेना था तो मैंने आराम से पूछा कि जब आपको मालूम है कि गलत है तो फिर क्यों मारते हैं कहते हैं क्योंके हमने अपने उसाथजा से ऐसे ही बढ़ाए तो हमें यह हमने लिंक बना लिया कि शाहिद बचा यू मुझे एक बात बताएं अक्सर अब हमारे हाँ यह जो शीजोफरीनिंग डिप्रेशन बहुत जादा इंकरीज और इस्पेशली 18-19 एज में जो बच्चे हैं इस्पेशली लड़के जो हैं बहुत जादा मेरे यह काफी लोग हैं ठीक है आप आपको डॉक्टर हैं ने ने म मशाला आपका बहुत अच्छा अब्जर्वेशन है और बिल्कुल अप्रॉप्रियेट है जी हाँ जी बहुत मुझे सही तफसीर से बताएं क्यों कि यह बहुत सी मिसकॉंसेप्शन्स हैं कि जो अपनॉर्मल बच्चा पैदा होता है एक जो हता है रिटार्टी जो के पदा प्रशनिक जी इख सथी बहुत से प्रोची में कोई जीन होता है वैज जो बाइच 시-घा कि उट इख में डॉट गफ़ार्ड में होता है जो आते है जो अच्पन फोनी है वो नीग से स्जिशन डिवार्त में कोई जो घनटिकल आनल या इन्र नी कर दॐındहा है बहुता है साही मा के अंदर से चीनाजी आती है और मेल में जो एकस है उसमें भी तो है ना हाँ जी नी मैं तफियल इन सक्यूंकि अब आप इंटरनेशनली या नेशनली जो भी अबजर्ब करें लोग आपको सुनेंगे ना डॉक्टर साहबा को तो बड़ा कहा जाता है नी जी यह जो फी मेल की साइट से ना उदर से आईए और मेल जो है और उसका जो पीछे फैमिली है वो सारी इस रिस्पॉंसिबिल्टी से बरियुद्जमा हो जाती है कि नी सारी ऐसे शादी कर लिए स्पेशली कजन मैरिज चले नहीं अब तो कम ही हो रही है हो भी रही है बहुत की बेसिक सोशल प्राब्लम्स की वज़ए से कर भी ले हैं लोग के रिष्टा नहीं मिलता तो चले जियो नसीब का बाद में हो जाता है मुझे आपने एक्स्प्लेइन करना है सारा कसूर फीमेल साइट से होता है य और एक्स एक्स वाई जीन किस चीज़ का रिस्पॉंसिबिल्टी है डब प्रीमेल जीन जो एक्स है और यह जाए जाए इनका जवाब यह है कि पहली बात तो यह है कि ना फीमेल जीन जो एक्स है उसकी वज़ा से कुछ हो रहा है ना वाई से हो रहा है अगर दोनों की आपने फैमली हिस्ट्री देख ली अगर आप किसी जगा रिष्टा देने जा रहे है और आपने देखा कि जो लड़की है उसका मामू या चचा या उसका कोई और रिष्टेदार जो है वो शिजोफर अगर इसलिए देखें ना तो फीमेल को ब्लेम करें और मैं साथ ही कहूंगी ना मेल को ब्लेम करें गर और ड्म कळूब ऐसी को नहीं करें और अगर आपने दुसरा इन官 एनका एक सवाल तो यह जवाब आपको मिल गया होगा इकशह आ को चाहिए जब शादी कर रहे थे तो सोच समझ के देख के करें, पूरा खांदान देख के करें. जैसे अभी आज कल यह जो एक बच्चों के बीच में हमोफिलिया का शायद जो प्रॉब्लम है, तो उसमें अगर मदर की फैमिली में है, हमोफिलिया और फादर की भी है, तो फिर तो डेफिनेटली बच्चे को होगा ना, तो साओधी अरब में तो बैन हो गया है, कि जब तक ब्लड टेस्ट नहीं होगा तो आप, हमारे भी तो आया था निकारा में के इसमें के, और यह जीन्स जो हैं, आप डिन टेस्ट अप नहीं कराते हैं बच्चे का बस आप यह देख लें के ठीक है यह हो चुका है, अब इसको है, ना मेल ब्लेम करना है ना फीमिल को, दूसरी चीज आपकी observation बिलकुल ठीक है, जब लड़का या लड़की 14 साल के होते हैं, तो you have to be very very conscious about them, यही वो vulnerability का time है जब बच्चे को psychosis हो सकता है, ठीक है, नूरोसिस भी हो सकता है, psychosis पे हम इसलिए परिशान होते हैं, कि इसको तो फिर आपको दवा से treat करना है, और दूस क्रिटिसाइज किया, उनको कहा, तुम कैसे लग रहे हो, हाथ दो कर आओ, तुम नहाते नहीं हो, तुमारे से बद्बू आ रही है, वो बच्चा OCD में मुब्तिला हो जाएगा, ठीक है, अगर आपने बहुत जादा उसको hand washing पे, देखें कहीं ads भी आते हैं, उसमें hand, अब हमें इतनी भी hand washing बच्चे को नहीं करानी कि वो OCD में मुब्तिला हो जाए, ठीक है, तुम अभी जलो नहा कराओ जल्दी से, अब वो अपने उपर इस चीज़ को मुसल्लत कर लेता है, ठीक है, अच्छा वह पते क्या है, वो यह वारा खत्म हो गया, और टॉपिक हमारा खत हम बिल्कुल भी नहीं हो पाया है, तो हम एक काम करते हैं, यहाँ पर हम आप से promise करते हैं कि नेक्स्ट फाइड़े, आप इसी topic को continue करेंगे, बहुत important topic करेंगे, तो किसे बहुत जादा बात बात बहुत जरूरी है, जिन बच्चों को आपने बड़ी उमर तक चीजों से मार है, ठीक है, उठा उठा के चीजों से मारा है, हैंगर उठा लिया, stick उठा ली, उन चीजों से आपने उठा उठा के बच्चे को इतना मारा है, वो slapping में नहीं आता, वो physical abuse में आता है, और उसके नतीजे में बच्चा बड़ा होकर आप से anger और hatred भी develop कर सकता है, और उसको reverse क करने का भी तरीका है, अगर आप मार चुके हैं, यह गलती कर चुके हैं, तो उसको reverse भी कीजिए, ठीक है, और यह reverse हम कैसे करेंगे, यह हम आपको next session में बताएंगे, जी, next Friday तक बताएंगे, thank you so much for coming, views, अभी वक्त हो गया, चोटे से break का, break के बाद हम एक बहुत ही important issue, यान मैं चाहेगा, we'll be right back.